So hey guys welcome to another video and दोस्तों सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत अच्छी खबर है, आ चुका है एक और ज्वाइनिंग लेटर। किस दिन पहुंचना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना है, डॉक्यूमेंट से संबंधित कौन कौन सी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं आपको ध्यान में रखना है, एज वेल एज ट्रेनिंग कब से स्टार्ट होगी, पूरा का पूरा notification as well as joining letter अपन पढ़ेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, मेरी आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए बातें कम करते फटाफट चलते हैं और चेक कर लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसी के साथ साथ अगर आप चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। आपका भाई आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहता है। चलिए बातें बहुत हो गई, फटाफट चलते हैं और चेक कर लेते हैं। सो, ये देखिए, ये रहा अपने सामने ज्वाइनिंग लेटर जो कि तेरह तारीख को आया हुआ है उत्तर पश्चिम रेलवे अजमेर द्वारा। कैंडिडेट्स का नाम, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैंने हाइड कर दी है। कैंडिडेट्स का नाम मैं आपको बता देता हूँ, उर्मिला जी हैं। Thank you so much Urmila ji, आपने हमारे साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर की ताकि बाकी कैंडिडेट्स को भी एक इन्फॉर्मेशन मिल सके। विषय में सीधी भर्ती जूनियर इंजीनियर देख सकते हैं आप, आपका जो पे मैट्रिक्स है वो लिख दिया गया है। और नीचे फर्स्ट स्टेंजा में आपको पता ही है कि सभी जितनी भी पूरी इन्फॉर्मेशन दी रहती है आपकी बेसिक पे और जो आपका ट्रेनिंग पीरियड रहेगा ट्वेल्व मंथ का, वो पूरा का पूरा मेंशन किया रहता है। जो अपने मेन पॉइंट्स रहते हैं training, joining as well as कब तक रिपोर्ट करना है, वो फर्स्ट स्टैंजा से शुरू होते हैं। फर्स्ट में लिखा है आप दिनांक दो सात दो हज़ार बीस मतलब नेक्स्ट मंथ में को उपरोक्त पद पर कार्य करने की लिखित सहमति प्रस्तुत करें। दोस्तों जितने भी डॉक्यूमेंट्स इन्हें दिए गए हैं वो पूरे फिल करना है और वहाँ पर दो तारीख को रिपोर्ट करना है। अगर वहाँ पर क्या लिखा है कि अगर आप वहाँ पर पहुँच नहीं पाते हैं तो ये मान लिया जाएगा कि आप इसके लिए इच्छुक नहीं हैं और आपकी जो उम्मीदवारी है वहाँ से वो रद्द कर दी जाएगी। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे रहते हैं वो पहुँच जाते हैं, बट कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं कि ड्यू टू सम रीज़न वहाँ नहीं पहुँच पाते। तो उनके लिए मेरी सलाह है कि जो कैंडिडेट्स हैं अगर नहीं पहुँच पाते तो किसी को भेजें, अपने गार्जियन को, या कांटेक्ट करने की कोशिश करें ताकि आपकी जो डेट है वो एक्सटेंड थोड़ी सी आगे बढ़ाई जा सके। सेकंड में लिखा हुआ है, सेकंड में दो पॉइंट्स है, आपके जितने भी फॉर्म हैं आपको वो जुडिशली नॉन जुडिशली स्टाम्प रहता है, उसके पचास रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक आपको वहाँ पर उससे पूरे के पूरे फॉर्म अटेस्टेड करवाने हैं कि ऐसा लगे जितनी भी फॉर्मेलिटीज़ आपने लीगल करवाई हो उसमें कुछ भी ऐसा इनलीगल तरीका वर्क ना लगे। थर्ड पॉइंट में लिखा है आपको सफलतापूर्वक जब आप अपनी पूरे का पूरा ट्रेनिंग सेशन कंप्लीट कर लेंगे एग्ज़ाम के बाद, आपका जो भी ओवरऑल परफॉर्मेंस रहेगा, अगर आप ट्रेनिंग में नहीं सीख पाते तो आपको वापस से रीट्रेनिंग पर भेजा जाएगा। अगर ट्रेनिंग में आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, एग्ज़ाम में का जो रिजल्ट है वो उसमें भी बहुत अच्छा प्रदर्शन रहेगा आपको, तो ऐसा नहीं है कि जो ट्रेनिंग सेंटर आपको अलॉट होता है उसके बाद आपकी जो पोस्टिंग है वो वहीं की जाएगी। हो सकता है वो वहाँ कर दे, बट वहाँ पर आगे भी किसी जोन में आपको भेजा जा सकता है और आपकी पोस्टिंग वहाँ की जा सकती है। इसके लिए रेलवे के पास राइट्स रहते हैं और वो ट्रांसफ़र करते रहते हैं। फोर्थ में लिखा है आपको भारत सरकार जो आपकी संविधान के अनुसार जो शपथ पत्र है आपको शपथ लेना पड़ेगा कि मैं इस काम के लिए बिल्कुल किसी के फोर्स में नहीं, बिल्कुल अपने स्व इच्छा से काम करना चाहती हूँ या करना चाहती हूँ।
सो, ये आ चुके हैं अपन नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे सिक्स नंबर पॉइंट में लिखा है कि जब आप अपना ट्रेनिंग सेशन कंप्लीट कर लेंगे और जैसे ही वहाँ के परमानेंट एम्प्लॉय बन जाएंगे, आपकी पोस्टिंग हो जाएगी, तो जो पेंशन स्कीम लागू है रेलवे में 2003 के तहत 1 जनवरी 2004 से जो लागू की गई है उसके द्वारा आपको पेंशन मिलेगी जब भी आप रिटायर्ड होंगे। सेवेंथ में लिखा हुआ है कि आपको घोषणा पत्र देना होगा रेलवे के लिए, रेलवे को, और अगर आप ऑलरेडी कहीं पर अपनी ड्यूटी सर्व कर रहे हैं तो वहाँ से आपका जो रिजाइनिंग लेटर रहता है वो भी रेलवे को उसके साथ अटैच करके देना पड़ेगा। एट्थ में आपका व्यवहार, स्पेशली आपका जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट रहता है, आपका बिहेवियरल सर्टिफिकेट रहता है दोनों का, तो आपको वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। वो स्पेशली आप लास्ट इंस्टीट्यूशन से, इसलिए रेलवे हर एक एग्जाम में दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगते हैं, एक लास्ट इंस्टीट्यूशन से, एक स्कूल का, कि आपका जो परफॉर्मेंस है, आपका जो बिहेवियर है, जो कैरेक्टर है वो कैसा है, ठीक है। नाइन्थ में यहाँ पर लिख दिया गया है कि प्रत्येक कर्मचारी को जो भी उपरोक्त नियुक्ति दी जाएगी। हाँ, इसमें लिखा हुआ है दोस्तों कि रेलवे कर्मचारी जो भी आपको पोस्ट मिलता है आगे फ्यूचर में जब भी आपका प्रमोशन होता है, तो अगर आप इच्छुक है कि आप रेलवे के द्वारा अपने जो मिलिट्री सर्विसेज हैं उसमें भी अपना योगदान दे, तो रेलवे आपको बिल्कुल स्व इच्छा से सपोर्ट करता है और आगे उसके लिए नियुक्ति देता है और उसके लिए बढ़ावा देता है। आप बिल्कुल बिल्कुल ईजिली से अच्छे से ज्वाइन कर सकते हो और अपनी ड्यूटी वहाँ पर भी सर्व कर सकते हैं। टेंथ में लिखा हुआ है आपके जितने भी शैक्षणिक जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं, जो आपने सेमेस्टर वाइज जितने भी मार्कशीट्स है पूरी उसकी original as well as photo copy, सब बोलते हैं कि भाई कितनी फोटो कॉपी लेके जाना है, तो ध्यान रखें तीन, तीन से कम से कम तीन जेरोक्स सभी की जितने भी कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स हैं उनके लेके जाए कि आपको वहाँ पर इधर उधर भटकना न पड़े। इलेवेंथ पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, आप अ, जो आपकी S C S T O B C जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है उसके तो आप जानते हैं आपको कास्ट का सर्टिफिकेट लगेगी ही according to the railway format. Twelfth में आपको पत्र में संलग्न आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स आए हैं ज्वाइनिंग लेटर में वो पूरे के पूरे कंप्लीट फिल करना है, और जहाँ पर लिख दिया गया है कि ये रेलवे कर्मचारी द्वारा भरे जाएंगे तो उसमें बिल्कुल भी छेड़खानी ना करें, उंगली ना करें। थर्टीन में आपको पत्र के साथ एनपीसी फॉर्म में तीन प्रति, दोस्तों यहाँ पर ये देखिए फॉर्म में जो भी आपके एनपीएससी फॉर्म आते हैं वो आपको भरना है। अगर फॉर्म ऐसा लगता है कि आप नहीं भर पाते हैं तो रेलवे जो भी कर्मचारी वो आपको बिल्कुल अच्छे से सहायता करेंगे और वहाँ पर भी फिल करने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर ये यहाँ पर लिख दिया है आपका जो भी स्वयं का खाता नंबर है, कैंसिल चेक है और पूरे के पूरे जो डॉक्यूमेंट्स है अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, उसमें इतनी कोई इशू वाली बात नहीं है। बट ये फॉलोइंग इंस्ट्रक्शंस थे, मुझे लगा मेरे भाई लोग के साथ शेयर करूँ। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद है, अगर पसंद है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। इसी के साथ साथ आपके कुछ डाउट्स, कुछ क्यूरीज हो रिगार्डिंग joining letter या अदर्स, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट।